गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय हिंद साथियों। सभी साथियों को सुप्रभात। संगवारी हो, हमन छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती की तैयारी आप मन ला करवावत हन। हिंदी व्याकरण और शिक्षण शास्त्र के अध्ययन हमर क्लास चलत है संगवारी हो। अभी तक मैं अपन चैनल के माध्यम ले हिंदी विषय में आप मन के पंद्रह ठन वीडियो अपलोड कर डाले हूँ। यह आज के हमर सोलवा क्लास है, वीडियो नंबर सोलह है, जेमा आज हमन चर्चा करबो क्रिया का होथे और क्रिया के प्रकार। तो हमार चैनल ला जल्दी से सब्सक्राइब करा संगवारी हो, ताकि आप मन ला बहुत ही सरल सहज तरीके ले हमार जम्मो वीडियो के टॉपिक मन समझ में आ जावे। तो चैनल ला जल्दी सब्सक्राइब कर लेवा। देखा आज क्रिया पार लेवा कि क्रिया सीखना है, है ना भाई? क्रिया पारा की क्रिया सीखना है। और आज के क्रिया चरित्र ला अगर तुमन सीख गया तो क्रिया चरित्र के जो भी प्रश्न है आप मन के पूरा ओमा क्रिया खा के आप मन बना रही है। तो बिल्कुल अब आज के हमार सेशन ले यही शुरू करथन, समाप्त तो नहीं करन भाई, अभी शुरुआत होए तो समाप्त थोड़ी हो जाही, है ना। तो चला आज के हमार क्लास की जो शुरुआत है हम यहीं से करते हैं। देखिए थोड़ा सा आपको ना प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ना मैं फोटो लिया हूं साथियों तो थोड़ा सा हिल गया है और अपने नोट्स के पिक लेकर के मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम इसमें आ सकती है, है ना। थोड़ा सा आप समझेंगे। देखिए चलिए, <coughs> क्रिया, क्रिया शब्द आप सभी बार बार सुने हैं, इसमें से एक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, सभी साथी इससे अवगत होंगे। परिभाषा पर हम पहले गौर करते हैं साथियों। तो जिस शब्द से किसी काम का होना या करना पाया जाए वहां पर क्रिया होते हैं। नाम से स्पष्ट है, क्रिया होना मतलब करना, अर्थात जब किसी काम का करना या होना पाया जाता है, ये किस में होता है? तो शब्द में होता है, वाक्य में होता है। तो जब किसी शब्द में या जिस शब्द में किसी काम का होना या करना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया मतलब नाम से स्पष्ट है ना भाई, करना या होना। कोई भी काम कर रहा है अर्थात क्रिया कर रहे हो, बोलते हैं ना। अब देखो, जब हम क्रिया शब्द को पढ़ते हैं साथियों तो इसके लिए हमें धातु को समझना आवश्यक है। आखिर ये धातु होता क्या है?
तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। अब कैसे? तो देखो, जैसे यहां पर खेलना, मैंने एक शब्द लिया खेलना, ठीक है ना, तो इसमें जो धातु हो जाएगा खेल, खेल शब्द यही मूल रूप है, खेलना का मूल रूप है खेल। और खेल में जब ना लगाते हैं प्रत्यय, अर्थात खेल धातु है और ना प्रत्यय, जब धातु में ना प्रत्यय लगा तो ये क्या बन गया साथियों, आपका खेलना बन गया। तो ठीक है, तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। और यहां पर ये जो क्रिया क्या है, खेलना, और खेलना का मूल रूप क्या हो जाएगा, खेल हो जाएगा, और यही खेल आपका धातु कहलाता है। और उसमें जब ना प्रत्यय लगता है तो ये क्या बन जाता है, आपका खेलना बन जाता है, है ना। खेलना क्या है, क्रिया है। खेलना, पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, तो ये सब क्रिया है, ठीक है ना। लेकिन अब जैसे खेलना शब्द में आपको ना प्रत्यय को अलग कर दो तो क्या बचता है, खेल बचता है, और यही खेल क्या है आपका, धातु कहलाता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखो क्रिया का निर्माण होता कैसे है। धातु में ना प्रत्यय जोड़ने से क्रिया का निर्माण होता है। धातु में ना प्रत्यय जोड़ने से क्रिया का निर्माण कैसे होता है साथियों, देखो यहां पर आपका लिखा हुआ है चल, ये चल क्या है, धातु है, ठीक है। और जब इसमें प्रत्यय जुड़ा ना तो ये क्या बन गया, क्रिया बन गया चलना। आ रहा है समझ में? ठीक वैसे ही पढ़ एक शब्द है जो कि धातु है, और ये क्रिया तब बनता है साथियों जब इसमें ना प्रत्यय जोड़ेंगे, और यदि ना प्रत्यय को आप हटा दिए हो वो धातु रहेगा। याद रखना इस बात को, धातु से जुड़ा प्रश्न आ चुका है आपके एग्जाम में। तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है ना। देखो अब यहां पढ़ना शब्द है जिसमें पढ़ बन जाएगा धातु, और ना प्रत्यय जब इसमें जुड़ गया तो एक क्रिया बन गया जिसको क्या बोलते हैं, पढ़ना।
है ना भाई, ये क्रिया है। अब जब इसको अलग करोगे, पढ़ना में धातु क्या होगा? तो पढ़ धातु है और ना प्रत्यय है, है ना। इस तरह से क्या है, ये क्रिया बन गया। आ रहा है समझ में क्रिया का निर्माण कैसे होता है? और एग्जाम्पल ले लो इसमें। देखो यहां पर हंसना शब्द है, तो हंस क्या है आपका, धातु है, और ना प्रत्यय जब जुड़ा तो ये एक क्रिया बन गया हंसना। रो एक धातु है, इसमें ना प्रत्यय जब जुड़ता है तो ये बन जाता है रोना, है ना भाई। अर्थात साथियों इसमें जब क्रिया में या किसी भी क्रिया से, क्रिया शब्द से जब ना प्रत्यय को अलग कर दिया जाता है तो वो क्या बन जाता है आपका, धातु बन जाता है। क्रिया शब्द से जब ना प्रत्यय अलग कर दिया जाता है तो आपका धातु बन जाता है। इस बात को आपको याद रखना है साथियों, ठीक है। धातु और क्रिया बहुत ही सरल तरीके से, कभी नहीं भूलोगे आप। अब देखो यहां पर क्रिया के कितने प्रकार होते हैं साथियों। पहले कुछ साल पहले जब आप टेट की तैयारी करते रहे होंगे, किसी एग्जाम्स की तैयारी करते रहे होंगे, तो आपने सकर्मक और अकर्मक ही चीजों को सुना है। लेकिन भाई ओकर दई ददा भाई बहनी कई पीढ़ी ले फिर अब आगे। अब आप मन देखिए ना, क्रिया में पहले सिर्फ दुए भाई रही से, अकर्मक और सकर्मक। अब पीढ़ी से गुजरते हुए अब ओकर नाती छंती पंक्ति आ गए। का का पंक्ति छंती आप मन सब जानता, प्रेरणार्थक, क्रियार्थक, द्विकर्मक। ओहो, अत्तकन क्रिया आगे कहाँ कहाँ ले पूछ देते प्रश्न ना, हमन ला खुद कंफ्यूज हो जाते। व्यापम में भैया ऑल इंडिया लेवल में सबसे ज्यादा जो कठिन एग्जाम होते हमार, आपन जानत हुई है बात ला, छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल के जो परीक्षा है सबसे ज्यादा कठिन रहते। भारत भर के जतका भी जो परीक्षा कंपटीशन एग्जाम, जो नौकरी के परीक्षा ले, लेहे वाला जो राज्य स्तर के संस्थान है, सबसे कठिन अगर कोई एग्जाम लेते तो वह कोने हमार cgvyapam। तो बिल्कुल क्रिया में बहुत सारा जुड़ चुका है और आपको हम एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट को ही पढ़ा रहे हैं, उसी से आपका प्रश्न बनता है, हर बार बनता है। तो सबसे पहले तो हम क्रिया के मुख्य प्रकारों पर आते हैं, और ये जो मुख्य प्रकार है साथियों, रचना या बनावट की दृष्टि से, याद रखना, रचना या बनावट की दृष्टि से क्रिया के दो प्रकार होते हैं। क्या-क्या है? सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया।
ठीक है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, क्रिया के दो प्रकार हैं जो कि रचना या बनावट की दृष्टि से है। इसको आप याद रखेंगे। जब एग्जाम में यहां से अगर क्वेश्चन बना, मान लो हम, ठीक है, मान लो मैं बोल रहा हूं, अगर आपका यहां से क्वेश्चन बन गया कि रचना या बनावट की दृष्टि से क्रिया के कितने प्रकार, तो तुरंत आप बता देना यहां पर दो प्रकार होगा, ठीक है ना। बिल्कुल सोचना नहीं है, अन्य जो क्रिया है उनके अन्य प्रकारों में आते हैं।
और चाय कौन पिए?
हाँ चलो देखो, अब सकर्मक और अकर्मक को हमको डिटेल से समझना है। बहुत ही सरल तरीका से समझाने वाला हूं साथियों, बिल्कुल सरल तरीका। यकीन मानिए आज की जो क्लास है आपके लिए एक बहुत ज्यादा फायदेमंद है। अब देखो यहां सकर्मक नाम को समझो, सकर्मक, सकर्मक नाम से स्पष्ट है, स माने साथ, कर्म मतलब क्रिया। जिस क्रिया में, या कहना चाहिए, देखो यहां पर जब कर्म होता है, जिस क्रिया में कर्म हो रहा है, कार्य हो रहा है, वो सकर्मक है। अर्थात वह क्रिया जिसमें कर्म होता है या कर्म साथ है, कुछ काम हो रहा है, ठीक है, वह क्रिया जिसमें कुछ काम हो रहा है सकर्मक। स मतलब साथ में, कर्म साथ है उस क्रिया में, तो वो क्या है आपका सकर्मक। और अकर्मक में जिस क्रिया में कर्म ना हो अकर्मक कहलाता है। बहुत ही छोटे रूप में इसको आप पहले समझ लो। जिस क्रिया में कर्म साथ है सकर्मक और कर्म नहीं है अकर्मक, ठीक है ना। अब देखो सकर्मक को आप समझो, हमने तो केवल इंट्रोडक्शन दिया। जब कार्य का संबंध कर्ता से हो, है ना भाई, कार्य। अब देखो कोई भी कर्ता है, अगर वो कार्य कर रहा है, अर्थात एक दूसरे से संबंध हो, तो वो सकर्मक है। तरीका देखो सकर्मक को कैसे हम पहचान करें, तो जब कार्य का संबंध कर्ता से होता है तो वो सकर्मक है, पहले बिंदु। दूसरा देखो इसमें जिस क्रिया में कार्य हो या संभावना हो सकर्मक। भाई कर्म मतलब क्रिया, कार्य, कोई भी कार्य कर रहे हैं, कर्म कर रहे हैं, है ना भाई। अर्थात इसमें यदि कार्य हो तो सकर्मक, अब देखो तीसरी इसमें पॉइंट्स हैं, क्या करता है से उत्तर आए तो सकर्मक होता है। जब कोई भी प्रश्न क्या करता है में जब आप पूछोगे तो उससे उत्तर आता है तो सकर्मक। कैसे? देखो एग्जाम्पल इसमें देखो, राम फल खाता है। प्रश्न करो इनसे, राम क्या करता है? फल खाता है। क्या कर रहा है राम? फल खा रहा है। तो भाई जब आप इससे प्रश्न पूछ रहे हैं तो उत्तर आ रहा है ना, राम क्या करता है? फल खाता है। दूसरा एग्जाम्पल देखो, राम पत्र लिखता है। राम क्या करता है? पत्र लिखता है। आप प्रश्न पूछ रहे हो ना उस वाक्य से, तो आपको क्या मिल रहा है? उत्तर मिल रहा है। इसलिए ये क्या हो जाएगा? सकर्मक हो जाएगा। इसलिए इस पॉइंट को हमने ऑलरेडी नोट डाउन किया हुआ है, क्या करता है से उत्तर आए, अर्थात जब प्रश्न पूछो क्या करता है तो आपको उसका उत्तर मिल जाए तो वो सकर्मक है, ठीक है ना। क्या करता है? फल खाता है। क्या करता है? पत्र लिखता है। अर्थात जब प्रश्न पूछो तो उसका उत्तर आ जाए वो सकर्मक है, ठीक है ना भाई। सकर्मक को समझ गए होंगे। चलो अकर्मक पर हम आते हैं, सीधे आइए अकर्मक पर कि आखिर ये अकर्मक होता क्या। अब हमने शुरू में कहा अकर्म, जिसमें कर्म ना हो, काम ना हो, क्रिया ना हो। कैसे? देखो <coughs> एग्जाम्पल के थ्रू इसको आप समझो तो समझ में आएगा। अब देखो, जिस क्रिया में कर्म ना हो, अब जिसमें कर्म ना हो, मैंने शुरू में कहा जिसमें कर्म ना हो, अ, अ मतलब नहीं भाई, अकर्मक जिसमें कर्म ना हो, पहला बिंदु। दूसरा बिंदु है क्या करता है से उत्तर ना मिले। अब हमने कहा क्या करता है तो एक सकारात्मक उत्तर जब नहीं मिलता तो वो अकर्मक है, ठीक है। अब देखो यहां पर घोड़ा दौड़ता है, अब क्या करता है? दौड़ता है, लेकिन कहां दौड़ता है भाई, एक सटीक नहीं मिल रहा है। घोड़ा तो दौड़ रहा है लेकिन आपके घर में दौड़ रहा है, कोला में दौड़ रहा है, ब्यारा में दौड़ रहा है, कुरिया में दौड़ रहा है, कहां दौड़ रहा है भाई? आपको एक सकारात्मक उत्तर की प्राप्ति यहां पर हो रही है क्या? नहीं ना, तो ये अकर्मक है। अर्थात जब इसमें उत्तर नहीं मिलता, क्या करता है? दौड़ता तो है लेकिन कहां पर दौड़ रहा है ये एग्जैक्ट नहीं हो रहा है ये चीज, तो अकर्मक है। अगर काम खुद पर हो तो अकर्मक होगा।
अगर काम खुद पर हो तो अकर्मक होगा। कैसे? जैसे हंसना, जागना, रोना, सोना, नाचना, काम खुद पर होता है तो यह क्या है? अकर्मक है। ठीक है ना भाई? तो अकर्मक समझ गए। सकर्मक और अकर्मक बहुत ही सरल सी डेफिनेशन है, सरल सी परिभाषा है। यदि आपने इसको अच्छे से समझ लिया तो आपको बिल्कुल आसान हो जाएगी। चलिए, रचना या बनावट के आधार पर हमने तो देख लिया कि क्रिया के दो प्रकार हैं। क्या क्या हैं? सकर्मक और अकर्मक, ये दो हैं, है ना भाई। अब देखो इसके बाद में क्रिया के कुछ और भी प्रकार हैं, और ये जो कुछ और प्रकार नावा नावा बने हैं ना संगवारी हो, यही में से आपके पेपर में आथे। एती अकर्मक सकर्मक ला तो जय श्री हरि भैया, ओकर कोई भरोसा नहीं है आही कि नहीं। लेकिन ये जो अन्य भेद या अन्य प्रकार ला जो अभी मैं जो बताने वाला हूं ना आप मन ला, ई मले आप मन के प्रश्न आजकल व्यापम हम पूछथे, एती ओती नहीं सीधा अंदर अंदर ले पूछथे भाई। तो बिल्कुल आप मन ला वही वही बिंदु ला हम बताबो, एकदम पॉइंट से बताबो, ताकि आप मन ला ना बिल्कुल गजब तरीके से समझ में आ जाए। तो देखो क्रिया के अन्य भेद या प्रकार, चलो देखो अब क्रिया के अन्य भेद या अन्य प्रकार क्या क्या है। देखो एक एक करके हम समझेंगे भाई। हमने पांच लिखा हुआ है, अन्य प्रकार में पांच को हम पढ़ेंगे, ठीक है। आपको और देखने को मिल जाएंगे, धातु क्रिया वगैरह वगैरह बहुत सारा मिलते हैं, नाम धातु क्रिया भी मिलेंगे, यौगिक क्रिया भी मिलेंगे, लेकिन हम जो पढ़ेंगे ना इंपॉर्टेंट को ही हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आप बाद में ऑब्जेक्शन मत लगाना भाई कि क्रिया के अन्य भेद या अन्य प्रकार में सर आपने पांच ही बताया है और नहीं होता, नाम धातु क्रिया वगैरह भी होता है, है ना। तो भाई हम जो इंपॉर्टेंट है हम उस पर आ रहे हैं। मुख्य रूप से रचना या बनावट के आधार पर आपको क्रिया मिलेंगे दो प्रकार, लेकिन ये अन्य प्रकार है और अन्य प्रकार में कई भी हो सकते हैं, है ना। तो चलो पहले आता है हमारा पूर्वकालिक क्रिया। पूर्वकालिक नाम को समझो और परिभाषा को याद रखो। यहां पूर्वकालिक से क्या है, देखो परिभाषा समझो पूर्वकालिक का। जब पहली क्रिया के समाप्त होने के बाद दूसरी क्रिया होती है तो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। देखो जैसे ही एक क्रिया खत्म होता है किसी एक वाक्य में ही, है ना भाई, ये जो बात की जा रही है एक ही वाक्य की बात की जा रही है, तो जब एक क्रिया खत्म होती है उसके तुरंत बाद दूसरे क्रिया शुरू हो जाती है, ठीक है।
अर्थात जब एक क्रिया खत्म होती है उसके बाद दूसरी क्रिया होती है, तो वही क्या है? पूर्वकालिक क्रिया कहलाता है। <coughs> कैसे? देखो एग्जाम्पल को समझो भाई आप पूर्वकालिक का। राम भोजन करके सो गया। देखो राम भोजन करके, भाई राम ने भोजन कर लिया, एक क्रिया हो गया। अब करने के बाद में वो सो भी गया, दो क्रिया एक साथ हो गई ना। एक क्रिया जैसे ही समाप्त हुआ उसके बाद दूसरी क्रिया होती है, एक क्रिया के बाद दूसरी क्रिया, मतलब राम ने भोजन किया फिर सो गया, राम भोजन किया सो गया, राम पहले भात खाइस तेकर बाद सुत गए, है ना। एक क्रिया जैसे कंप्लीट होइसे ओकर बाद दूसरा क्रिया भी होइसे। तो समझ रहे हो ना, एक क्रिया के बाद में जब दूसरी क्रिया होती है या एक क्रिया समाप्त होने के बाद जब दूसरी क्रिया होती है उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। आ रहा है समझ में? दूसरा एग्जाम्पल देखो, भावेश पानी पी के सो गया। भावेश तो पहले पानी पिया, एक क्रिया हो गया, उसके बाद सो गया, दूसरा क्रिया। समझ में आया? जब एक क्रिया के समाप्त होने के बाद दूसरी क्रिया होती है तो उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। ठीक है साथियों, समझ में आ गया होगा। चलो अब देखो द्विकर्मक क्रिया क्या होता है। द्विकर्मक नाम से स्पष्ट भाई, नाम से स्पष्ट, द्वि मतलब दो, कर्म मतलब क्रिया, जिसमें दो क्रिया हो। अब दो क्रिया होगा कैसे? तो जिस क्रिया में दो कर्म हो वह द्विकर्मक क्रिया कहलाता है। तो देखो, मैं लड़के को पुस्तक पढ़ाता हूं। देखो अब मैं लड़के को, अब भाई एक काम वो लड़के से कर रहा है, है ना, क्या कर रहा है? पुस्तक पढ़ा रहा है, तो दो कर्म हो रहा है, इसलिए यहां पर द्विकर्मक क्रिया होती है। देखो इसमें दो कर्म तो हो रहा है, लेकिन एक कर्म, इसमें दोनों कर्म समाप्त नहीं हुआ। एक कर्म, जैसे अभी आपका सवाल बनेगा यहां पर द्विकर्मक और आपका ये सवाल बनेगा, देखो पूर्वकालिक और द्विकर्मक में आपका सवाल बनेगा भाई, मैं जान रहा हूं इसलिए मैं पहले से क्लियर कर रहा हूं। सर पूर्वकालिक में भी दो क्रिया हो रही है और द्विकर्मक में भी दो क्रिया हो रही है, हम कैसे वाक्य को देखकर पहचान करें कि ये पूर्वकालिक है या द्विकर्मक है? आपके मन में सवाल बनेगा, इसलिए मैं पहले बता देता हूं।
पूर्वकालिक में एक क्रिया के समाप्त होने के बाद दूसरी क्रिया होती है, याद रखना। लेकिन द्विकर्मक में ऐसा नहीं, देख सकते हो, एग्जाम्पल देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं लड़के को पुस्तक पढ़ाता हूं, भाई एक क्रिया समाप्त हुआ है क्या यहां पर? नहीं हुआ। तो इसी को देख के आपको पहचान कर लेना है। परिभाषा बहुत कुछ बयां कर देता है भाई। आज बोलते ना, सबके व्हाट्सएप के स्टेटस आदमी के दिल के दर्द ला बयां करथे। आदमी हा अपन दुख ला आजकल कहूँ ला शेयर नहीं करे, ओकर स्टेटस में जहाँ ना ओकर मन में कतका पीरा भरे है स्टेटस में दिख जाथे। तो सेम वैसने कंडीशन है भाई, जब परिभाषा ला आप मन नहीं समझिए ना तो फिर नहीं जान पावा। तो बिल्कुल ये चीज ला आप मन ला समझना है, ठीक है ना। तो चल देखो, द्विकर्मक समझ गए, एक क्रिया हो रहा है अर्थात दोनों क्रिया साथ साथ इसमें हो रहा है, ये समझ। द्विकर्म मतलब दोनों क्रिया जब साथ में होती है तो द्विकर्मक। परिभाषा ये है, समझो, जब दोनों क्रिया साथ साथ होती है तो द्विकर्मक, और जब एक क्रिया के समाप्त होने के बाद दूसरी क्रिया होती है तो पूर्वकालिक। ठीक है ना भाई, अब आपको डाउट नहीं होगा द्विकर्मक और पूर्वकालिक में। परिभाषा में डिफरेंट है, और परिभाषा के अल, जब हम डिफरेंट देखेंगे तो भाई उदाहरण में भी डिफरेंट मिलेंगे हमको, है ना। तो दो क्रिया समझ गए होंगे। चलिए तीसरे पर आएंगे, संयुक्त क्रिया। संयुक्त, अब संयुक्त मतलब भाई आपस में जुड़े हो ही, है ना भाई, उसने तो है ना एक अर्थ, लेकिन हम अर्थ के अंदर जब हम जाबो ना तब वो हमार क्लियर हो ही। तो देखो क्या है <coughs> परिभाषा, जब कोई क्रिया दो क्रियाओं के संयोजन से बने उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। हाँ, नाम से स्पष्ट है, जब दो क्रिया जुड़ के बन रहा है तो संयुक्त होगा, है ना भाई। जब दो क्रिया आपस में संयोजित हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं, तो उसे संयुक्त क्रिया कहेंगे। लेकिन यहां पर और कंडीशन देखो संयुक्त क्रिया का, जहां आवाज या ध्वनि में बल लगाना पड़े, अर्थात संयुक्त क्रिया में जब आपको आवाज अर्थात बोलना हो और थोड़ा बल लगाना पड़े तो वहां पर संयुक्त क्रिया होगी, या दो क्रिया जब साथ में जुड़े तो संयुक्त होगी। जैसे जाने दो, जैसे जाने दो, खाने दो, जाने दो, जाने दो रे उसको, खाने दो, थोड़ा सा बल लगाना पड़ रहा है ना भाई इस बात को। या एक एग्जांपल देख लो और, रीना खेलती कूदती रहती है। <coughs> रीना खेलती कूदती रहती है, रीना खेलती कूदती रहती है, नॉर्मल नहीं बोल सकते, थोड़ा बल लगाना पड़ेगा आपको, है ना भाई। तो ये क्या है? संयुक्त क्रिया है। दिव्या कंप्यूटर चलाती रहती है, दिव्या कंप्यूटर चलाती रहती है। तो जब कोई क्रिया दो क्रियाओं के संयोजन से जब बनता है, संयोग से जब बनता है, तो वो क्या है? संयुक्त क्रिया कहलाता है। या यहां पर देखना साथियों, इसमें देखना एक चीज को आप गौर कर लो, इसमें होता क्या है आपका यौगिक क्रिया में कोई भी धातु है ना, उसमें जब प्रत्यय आप लगाओगे, ठीक है, तब जब क्रिया बनती है तो भी वो संयुक्त क्रिया। जैसे यहां पर देखो, खेलती कूदती है, खेलना कूदना है ना भाई, खेलना कूदना, खेलना कूदना, खेलती कूदती रहती है, चलाती रहती है, ऐसे करती रहती है, है ना। तो ये सभी हंसना हंसाना, उठ जाना, खा लेना, तो ये सभी क्या है? संयुक्त क्रिया के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलो चौथा बिंदु है प्रेरणार्थक क्रिया। अब प्रेरणा, अब भाई कोई ला प्रेरणा मिलथे तो कैसे मिलथे प्रेरणा भाई? तय कहिबे फलाना काम ला ओकर सही कर, त तो भाई प्रेरणा मिली ना। देख तो रे वह कतका बढ़िया काम ला करथे, तहु उसने सीख बेटा, कतका पढ़ा थे, देख तो वह नौकरी पागे फलाना के टूरा हा कि फलाना के टूरी हा, बोलथे ना भाई, तहु उसने पढ़बे लिखबे तो तहु नौकरी पाबे बोलथे। <coughs> भाई उसको प्रेरणा दिया जा रहा है। तो भाई इसको आप सीधा प्रेरणा से कैसे समझोगे? उसको एक अर्थ से ले, एक अर्थ से लोगे तब दिमाग में बैठेगा। तो अब देखो इसमें प्रेरणार्थक क्रिया की हम बात कर रहे हैं ना, इसमें कार्य स्वयं न करके दूसरे को करने के लिए प्रेरित किया जाता है। <coughs> मतलब मैं काम नहीं करता, करवाता हूं ताकि वो <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, मैं काम स्वयं नहीं करता बल्कि करवाता हूं। क्यों? ताकि वो सीखे, है ना भाई। ये है प्रेरणार्थक। प्रेरणार्थक मतलब मैं ओला काम करे बा प्रेरणा देथा, अर्थात मैं करवात हूं काम ला ताकि वो सीखे। ये है प्रेरणा, प्रेरणार्थक। देखो, माँ खाना बनवाती है, अब अपने बच्चे बच्चियों से खाना बनवा रही है ताकि वो सीखे। रमा पुस्तक लिखवाता है, मैं पेट्रोल भरवाता हूं। भरवाना भाई दूसरे से करवाया जा रहा है ना। लास्ट को आप देखने से बनवाती है, लिखवाता है, खेल खेलवाता है, कुदवाता है। स्वयं नहीं कूदा भाई, वो करा वह कुदवात है लइका मन ला, है ना। तो ये क्या है? प्रेरणार्थक। अर्थात दूसरे से काम को जब करवाया जाता है, वो इंग्लिश जानता ना, एक्टिव पैसिव, <coughs> तो वही है रे भैया। ये मैं देखा प्रेरणार्थक कहने से क्या तात्पर्य है? Writing a letter by me, मेरे द्वारा लिखा जाता है, लेकिन यहां पर लिखवाया जाता है, है ना, बनवाया जाता है, खिलवाया जाता है, कुदवाया जाता है, हंसवाया जाता है, रोवाया जाता है, तो सभी किसमें है? प्रेरणार्थक में आएंगे। ठीक है ना, समझ में आ रहा होगा। चलो अब देखो पांचवा, पांचवा क्या है? क्रियार्थक क्रिया। अब ये जो क्रियार्थक क्रिया है साथियों, तो इसमें देखो क्रियार्थक शब्द क्या है, इसमें क्रिया का प्रयोग संज्ञा की तरह किया जाता है। कोई भी क्रिया है उसका प्रयोग संज्ञा की तरह होगा। देखो कैसे, क्रियार्थक में सुबह उठना सर्वोत्तम है, कसरत करना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। इसको आप कैसे समझो? देखो क्रियार्थक, क्रिया से अर्थ निकल रहा है ना। अब देखो यहां क्रियार्थक को कैसे समझो, आप एक एग्जांपल ले लो जी, कुछ भी जैसे ज्ञानवर्धक मोटिवेशनल टाइप के कुछ वाक्य मिलेगा ना, समझ जाना वो क्रियार्थक है। कैसे? <coughs> सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, कसरत करना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। भाई एक प्रेरणा मिल रहा है ना, कहना चाहिए ये जो smoking is injurious to health, ये भी तो क्रियार्थक में आ जाएगा ना। जो सामने वाले को क्या कर रहा है वहां पर जागृत कर रहा है।
तो ये सब क्या है? क्रियार्थक में आएगा, भूलना मत। देखो भाई, इसको आप प्रेरणार्थक, आपको लग रहा होगा कि ये तो प्रेरणा देने वाला शब्द तो ये है, सुबह उठना सर्वोत्तम है, कसरत करना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, प्रेरणा तो एमा मिला थे, और सर उल्टा बता थे, इतना नहीं है भाई। प्रेरणा भले ही इसमें मिलना जैसे लग रहा है, लेकिन प्रेरणा मतलब जब दूसरों से आप काम करवाओगे तब है, और क्रियार्थक में जब आप कोई ज्ञानवर्धक बात है तो ठीक है ना, समझ में आ रहा होगा। बिल्कुल पांच बिंदु हमने क्रिया के अन्य प्रकार में बता दिए हैं, पांच प्रकार को, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजों को आज के हमने सेशन में डिस्कशन किया है। रचना और बनावट की दृष्टि से भी हमने क्रिया के दो प्रकार देखा, सकर्मक और अकर्मक। आपको ये चीजें समझ में आ गया होगा। आज की क्लास भले ही लंबा चला है साथियों, लेकिन हमने कोशिश किया है कि क्रिया हमने हम पूरा क्रिया चरित्र को पूरा समझ लें, ताकि कोई भी क्रिया आए तो क्रिया की ऐसी की तैसी कर सके, फाड़ दे पेपर में। ठीक है, तो आशा है आज का जो वीडियो है ना, बहुत ही मजेदार सेशन रहा है। मुझे भी पढ़ाने में आनंद आया, आपको भी आशा है पढ़ाने में आनंद आया ही होगा। एक साथी है, एक सर जी हैं, जो कि प्रतिदिन हमसे पूछते हैं कि सर एमसीक्यू की भी क्लास लीजिए। तो आप सब इसमें ना विनम्र निवेदन करता हूं, सिर्फ छह से सात दिन बस लगेगा साथियों, एक सप्ताह का खेल है, फिर हमारा हिंदी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, फिर हिंदी कंप्लीट हो जाएगा और आपके आग्रह पर हम एमसीक्यूज ही लाएंगे। केवल छह से सात दिन का समय हमें दे दीजिए, आपसे विनम्र प्रार्थना है। उसके बाद हम एमसीक्यूज फिर से सेशन चालू करेंगे, डेट वाइज चालू करेंगे, डे वाइज चालू करेंगे, सब्जेक्ट वाइज चालू करेंगे। प्लीज एक सप्ताह का समय आप हमें दे दीजिए, ताकि हम आपके लिए ये जो क्लास है ना वो पूरी तरीके से कंप्लीट कर लें। कुछ ही दिन की बात है साथियों, छह से सात क्लास बस और आने वाली है आपके हिंदी में, फिर आपका हिंदी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, फिर आप जो भी बोलोगे वही करेंगे। तो आज के हम वीडियो क्लास यही समाप्त करेंगे। कल की क्लास में हम, अ, क्रिया विशेषण और कारक, ये दोनों में से किसी एक टॉपिक को ले सकते हैं। ठीक है ना भाई, तो कल फिर मिलेंगे इसी समय प्रातः नौ बजे आपके अपने पसंदीदा YouTube channel CG JOB EDUCATION पर। तब तक इजाजत दीजिए, जय हिंद।